दोस्तो बोले बंडारी आज दिनांक आठ मईद दोजार सोभी से आज की देवानी जन्मानी मंगल बनी मैं आपका दोस्त मंगल दोस्तो अभी सुभे के कोई साड़ेच्छे के बाद का समय होगा आज मैं अभी अपनी प्रात्ना सभा से भी नहीं जूड़ पाया अच्छे तरह से अभी कुछ समय पहले मैं एक लेडी पत्रकार के बारे में सुन रहा था जिससे एक दूसरा पत्रकार जिसका इंट्रेवू ले रहा था क्योंकि उस लेडी ने दाओद इब्राहिम की कई बार इंट्रेवू ले थे बड़ा इंट्रेस्टिंग वार्तलाब था नाम में भूल गया कोई वाद नहीं उसके बाद मैंने कई क्लिप देखी एक पत्रकार विनिता यादव की क्लिप भी में देख रहा था पत्रकार विनिता यादव कि साथ साथ मुझे एक एंजी आई के करेकारे करता लेडी यादव याद आई एंजी आई के करेकरता वे भी कितनी स्मार्ट और एक्टिव करेकरता हैं सेम पर्सनल्टि लाइक पत्रकार विनिता यादव दोस्तों यह सब में क्यों बता रहा हूं इसलिए कि यह मेरे जो टूटे फूटे वीडियो जोते हैं उनका एक हिस्सा है उसके बाद में जुन रहा था पत्रकार सुसाम सिन्ना का सो बड़े एक्टिव पत्रकार हैं बड़े तीखे बोलते हैं सुसाम सिन्ना लगते तो बीजेटी के और रसेस के कट्टर समर्थ हैं जैसे भी हो अपन को क्या लेना देना आखिरकार मैं इस प्रसंद पर आया चार जून दोहजार सोविस के बाद कौन चार जून दोहजार सोविस के बाद कौन देखिए चार जून दोहजार सोविस के बाद ऐसे लगता है कि कुछ भी हो एक बार तो मोदी कृदी पर बैठेंगे ही लेकिन इस्थाई रूप से कौन आएगा लेकिन इस्थाई रूप से कौन आएगा यह है ने मोदी ने बीजेपी ने रसेस ने कांग्रेस ने राहूल ने प्रियंका ने मायोती ने अखिलेस कोई नहीं पर्मानेटली सासन कर सकेगा यहां का चार जून दोजार तोविस के बाद टेंपरेसली कोई भी आ जाए मोदी राहूल लेकिन पर्मानेट सासन ब्युस्था कौन तमालेगा ने मोदी ने बीजेपी ने रसेस ने कांग्रेस ने रहूल ने प्रियंका ने मायवती ने अखिरेस अनली MGI वाला या MGI वाली इसका मतलब मिस्ट ग्रेट इंडिया वाला या मिस्ट ग्रेट इंडिया वाली कौन इसका मतलब यह नहीं कि मंगल हो या दोग्सिवक जी हो या प्रदिय मिस्ट जी हो या रवी जी हो चाहर जून के बाद एक ऐसी सक्षियत कि सासनी उस्थारी है जिसकी विचार धारा मिस्ट ग्रेट इंडिया से ही मिल खाती है और इनी के सिद्धानतों पर जो चलेगा इनी सिद्धानतों से जो देश कि सासनी उस्थारी चलाएगा मंगल लोक्षेवब जी पेमिस्ट जी रवी जी अनिल जी या अन्य कोई या नए लोग द्वारे हैं कोई भी हो सकता है हो सकती है क्योंकि यहां नए नए प्रत्वाओं की महानात्माओं की एक्सपर्टीज की कमी नहीं इस ब्रह्माण्ड में सब कुछ की प्रचुरता है प्रमात्माने कम कुछ बनाएं नहीं कितना ही धन कितनी प्रत्वाओं कितनी कला कितना ही विज्ञान कितने तरत्रे लोग कितने एक्सपर्ट कितने ड्रामा करने वाले कितने ठग कितने अच्छे कितने बुरे लोग यहां पर कोई कमी नहीं गिनना भारी हो जाएगा पड़े बड़े प्रसासक इस दुनिया में आए हैं और चले गए और आएंगे चार जून दोजार प्रोविस के बाद कौन ने मोधी ने बीजेपी ने आरेसेस ने कंग्रेस ने रहूल ने प्रियंका ने मायवती ने अक्रेस ओनली मिसर ग्रेट इंडिया वाला या मिसर ग्रेट इंडिया वाली MGI does not mean only that mangal आर लोक्चेवक आर अनिल जी या पीमिस्रा जी, रवी जी या और कोई ये कोई भी उद्वट विद्वान या एक आत्म हो सकती है, देश का साशन तो सुचार रूप से, इस्थाई रूप से तभी चलेगा, जब ये कोई आएंगे, मोधी, वीजेपी, आर असेस, कांग्रेस, राहूल, प्रियंका, मायवत या ख्रेस, इत्यादी कि किसी के बसकी बात नहीं है, अब इस देश की साशन तर्ष्था को आगे चलाए ना, साशन वेफ्था को तो आप वही चलाएगा, वही चलाएगा, जिसने, मिशन गिरेट इंडिया से ट्रेनिंग ली है, या कम से कम इसके प्रोग्रामों में हिशा लिया है, इसके सिद्धानतों को माना है, देखते जाएगे, ये मैंने दो बोड़ पर क्या-क्या लिख रखा है, क्या की लिख रखा है, बहुत कुछ, चलो कुछ पढ़ कर सना देता हूँ, हम तो फकीर हैं, जोला उठा कर चल देंगे, मैंने कुछ लिखा इसमें, जो क्लिप्स मेरे कुछ याद आ रही है, पिछले दस सालों की, जो सोचल मीडिया पर बोले गई, हम तो फकीर हैं, जोला उठा कर चल देंगे, जो मेरे याद आ रहा है, क्या, सोचल मीडिया पर एक लेड़ी बोल रही थी, हीरा बेन, हीरा बेन, बच्चे तो हमने भी जणे हैं, लेकिन तुम ने यह बताओ कि इस बच्चे को पैदा करते समें, तुमने खाया क्या था, हीरा बेंड हीरा बेंड बच्चे तो हमने भी जड़े हैं पैदा किये हैं पर उन्तु तुम ये बताओ कि इस बेटे को पैदा करते समय तुमने खाया क्या था उस लेडी का मुझे ये वाक्य हुव हुव मेरे सामने आ रहा है इस सोचल मीडिया पर किसी लेडी ने बूला था बहुत लोगों सुना हुआ तीसरा मुझे क्या याद आ रहा है जो मैंने लिखा भी है भारत के ग्रामिन परिवार में एक महान आत्मा का जन्म हो गया है भारत के ग्रामिन परिवार में एक महान आत्मा का जन्म हो गया है भाई ये क्या ये मैंने पढ़ा था कब पड़ा था 1965 का समय हुआ एक किताब में एक बुक भाई नारेनदद स्रीमाली जोद भुर्वाले उसमें क्या प्रेडिक्शन्स दिया हुई थी प्रेडिक्शन्स भाई नौस्टर दमस जीन डिक्शन्स लेडि जीन डिक्शन्स एंड फ्लोरेंस लेडि नौस्टर बड़ा परभायत हुआ क्या कि भारत के ग्रामिन परवार में एक महानात्मा का जन्म हो गया है वह इस देश को समय लेगा क्योंकि उस समय भी जब मैं 15-20 साल के अवस्था में था मैं यह चिंता करता था कि यह देश आखिरकार चलेगा कैसे यह चल कैसे रहा है हजारों साल से कैसे चला है लेकिन जब मैंने यह किताब पढ़ी तो मुझे बड़ा संतोस आया कि चलो भारत के ग्रामिनी परवार में कोई तो एक महान आत्मा कर जन्म हो रहा है जो परिस्थियों को संभालेगा जिसको सारी दुनिया भारती नहीं सारी दुनिया जानेगी और जो दुनिया को कंट्रोल करेगा गाइड करेगा और मैंने क्या दिखा पढ़ा कल पर सो एक बाबा जी एक जाल पीले कपड़े पहने हुए कोई कथा वाचक्षा बोल रहा था कि हमारी तो यह इच्छा है कि चाई वाला जाए तो गाइवाला आए वो कह रहा था कि चाई वाला जाए तो गाइवाला आए देखो यह मैंने लिख रखा चाई वाला जाए तो गाइवाला आए और में क्या मेरे दिमाग में चल रहा था मैंने सुना ये ने चाय वाला है ने गाय वाला है ये तो इसके आगे मुझे बोलने की हिमत नहीं हो रही ये ने चाय वाला है ने ये गाय वाला है ये तो दोस्तो मैं कोई अपने को कैयर नहीं समझता बुज दिल वे कमजोज भी नहीं समझता लेकिन फिर भी दुनियादारी का नुसार क्या सही है यह जरूर मैं एनलिसिस करता हूँ यह ने चाय वाला है ने यह गाय वाला है यह तो इसके आगे के सब्ने नहीं बोल पारा आप कहेंगे कि ये डर्फो को होगा हो भी सकता है इस प्रत्व पटल पर महान महान आत्मा आती हैं हो सकता इन सब्दों को बोलने वाली वो लड़की कोई महान आत्मा हो ने ये चाय वाला है, ने ये गाय वाला है, ये तो वह है, लेकिन दोस्तों ये सुनों, जैसे मैंने दिखा चैनिम्बर बर, लेकिन सब कुछ MGI के प्रोग्रम क्या, प्रोग्रम वे संकल्प का नुसार ही हो रहा है, लेकिन यहां भारत में सब कुछ Mission Great India के प्रोग्रम और संक अच्छा फसा मोदी, ये मोदी अच्छा फसा, इसके बचने के अब दो ही राखते हैं, मोदी के बचने के दो ही राखते हैं, या तो विदेश भाग जाना, या MGI की प्रातना सभा में सामिल होना, विदेश भाग जाना, या MGI की प्रातना सभा में सामिल हो जाना, ये मैं क यह सिर्फ मोदी के लिए नहीं है, यह हर एक भारतिय के लिए है, मेरे विचार से, या तो विदेश भाग जाना, या मिशन ग्रेट इंडिया की प्रात्ना सभाव में, डपप प्रोग्राम में, सुबह पांच-छे विदेश सामील हो जाना। क्योंकि, 2019 से ही मैं कहा रहा था, कि यहां तो हालत विगडेंगी, क्यों विगडेंगी, कहते हैं न, कि पूप के पाउं पाल नहीं दिखाई, देने लग जाते हैं, पर सितियां पहले से बनने लग जाती हैं, कि अब आगे क्या होगा। यह तो पहले से ही था, यह सब कुछ पहले से था, बहुत पहले से, तब से फरजीत डिग्री विगरी का परकषण आया, उससे पहले से भी तैह था क्योंकि करम कभ replay नश्च थोड़ी होते हैं, करम तो आदमी के क्रम फल तो आपना काम करने के बाद ही नश्च होते हैं, यह सुप्रीम कोर्ट पर चुना जाओ भी मोदी से कोई कम दोसी नहीं है, मैं इन सब बातों को मई 2019 से बताता चला रहा हूं, लेकिन कोई सुनता ही नहीं, क्योंकि मेरा चैनल Mission Great India, यह समझ लो जो जैसा मैं कहता हूं, कि हमारा आम्डोलन Mission Great India कुछ कम सुना जाने वाला प्रोग्राम रहा है, सुप्रीम कोर्ट यह सुना आयो, भी देश की नहालतों को बनाने में कम दोसी नहीं है, और जो अभी हम कहते हैं, सोच रहे हैं, कि मोदी अच्छा फशा, यह कहलो, कि सुप्रीम कोर्ट यह सुना आयो को भी अच्छी फशे, सुप्रीम कोर्ट के जज, सुपर जज, यह सुना आयो के कमिशनर भी अच्छी फशे, होता तो वही जाता है, जो मैं 2019 से वीडियो में बोलता रहता हूँ, अब मैं उसी सुरुवात के प्रस्न पर आता हूँ, जो मैंने पहले बोला है, कि मैं अभी एक लेडि पत्रकार के क्लिक सुन रहा था, जिसका इंट्रेवू एक दूसरा पत्रकार ले रहा था, उस लेडि पत्रकार ने दाउद इबराहिम के बहुत से वीडियो दिलिये थे, उनके बारे में बहुत कुछ बताया था, अभी में लेडि पत्रकार विन्यत यादो के क्लिक सुन रहा था, और उसके साथ साथ एक यादो लेडि एमजी आई कारे करता के बारे में सोच रहा था, क्योंकि वह हमारी कारे करता रही हैं, विन्यत यादो और हमारे मिशन गिरेट इंडिया की यादो लेडि सिमिलर पर्सनल्टी समझो, बराबर का कद, बराबर का फेर स्किन, बराबर की लगभग उम्र, और उनका एक्प्रेशन, हाँ तो अब हम मेन इस प्रसन पर आएं कि अब ने मोधी, ने बीजेपी, ने आरेसेश, ने कांग्रेस, ने रहुल, ने प्रियंका, ने मायवती, ने अखलेश, चार जून दोजार सो इसके बाद, कोई नहीं, अउनली, कोई भी मिस्न गिलेट इंडिया वाला, या मिस्न गिलेट इंडिया वाली, इसका मतलब यह नहीं है, कि यह कोई मंगल ही हो, या लोक्चेवक जैसा, प्रदीब मिस्रा, रवी कुमार, अनिल कुमार जैसा कोई हो, यह कोई जो सकता है, हमारा प्रोग्राम महानात्मा को ढूंडने का, उनसे संपर करने का, उनको अपने संगठन में सामिल करने का भी है, हम इस बारे में कोईशिश करते रहते हैं, और भारत के ग्रामनी परवार में एक महानात्मा कर जन्म हो गया है, बुक बाई स्री नारणाद स्रीमाली जोद्वुर, 1965 से लेकर असित्तक का समय होगा, जब मैंने एक किताब पढ़ी, जिसमें प्रडिक्शन्स थी बाई नौस्र दमस लेडी जीन डिक्शन और लेडी फ्लोरेंस की, मैं बड़ा हर्शित हुआ कि चलो, जैसे बगवान बच्चे का जन्म होने से पहले, उसकी माता के इस्तिनों में दूद्ध पैदा कर दिता है, ऐसे ही भारत की हालत बिगड़ने से फैले, वै किसी नी किसी को तो यहां हालतों को संभालने के लिए भेजी रहा है, चाई वाला जाए तो गाई वाला आए, मेरे तो यह इच्छा है, भे बाबा जी बोल रहा था, नहीं यह चाई वाला है, नहीं यह गाई वाला है, अरे यह तो, क्या है, मैं हिम्मत नहीं कर रहा, बोलने की, लेकिन यह संसार, यह कुई महान आत्माउस के भीन नहीं है, चाई वाला नहीं आए, गाई वाला नहीं आए, तो यहां आने वाले बहुत बैठे हैं, चेंटो, चेंटो, अरे यहां लियाओ, खोलो जो को देरे खटकाओ क्यों, खुलता है, देजाओ, अरे लालीय मेरे पंकाच चला जाना, दूसर नम्मर है, अरे थंड़ पानी पृत का और लाना, अद़ गलास, दोस्तो, चाय पीओ, अभी छोटे बच्चे, चंदरकांत की मेसेज, यह चाय कॉफी दे कर गई है, आप भी पीजे, कभी आईए, मुझे, हमें मोका दीजे, आपको चाय कॉफी पिलाने का, पानी आजाने दू, यह लगा जाना, जीती रो, जीती रो, लगा जा फूरा, मैं फिरिज का पानी कमी पीता हूँ, हर्म तो फिर भी कभी-कभी फिरिज का पानी बहुत मजाता है, अब इस तोवे मैंने यह फिरिज का पानी मनाया, मैं तो गड़े का पानी जरदे तलपीता हूँ, तेको गए मेरे गड़ा, सामने रखा हुआ है, आपको ध्यान आ रहा हूँ तो, हाँ तो मैं क्या कह रहा था, वह ने चाय वाला होगा, ने गाय वाला होगा, ने जने मोधी होगा, में सिद्ध कर दिया है कि ये लोग कि सासन पर सासन चलाने लायक नहीं हुआ कि वह तो अलग ही कोई कि मिशन ग्रेट इंडिया वाला होगा या मिशन ग्रेट इंडिया वाली होगी जिसने किसी रूप से मिशन ग्रेट इंडिया में ट्रिनिली होगी या इसके कारिकरमों में हिसलिया होगा ये ऐसा भी नहीं तो कम से कम जिसके विचार जिसके विचारधारा मिशन ग्रेट इंडिया जैसे भी विचारधार होगी और इसी किसे दंतों पर चलता होगा चलते होगी लेकिन दोस्तो ये दुनिया कभी भी महानात्माँ से भी नहीं रही जहां पर चार्ज लेने के लिए एक से एक अधुत उधवट विद्वान महानात्मा एक्सपर्टिज आते रहते हैं परमात्माँ उन्हें भेड़ते रहता है उसके लीला बड़ी अप्रमपार है अब बड़ा हल्ला गुल्ला सा होगा विपलव सा होगा फिर भी सब कुछ चांत हो जाएगा दो कॉफी पियो दोस्तों बड़ी कॉफी टेस्टी कॉफी है आप भी आ जाएए अब हम थोड़ा सा आपने इस लेखन का या जो हमें लिखाएं इसको विसिलिशन कर लेते हैं एनलिसिस हम तो फकीर हैं जोला उठा कर चल देंगे हाँ भाई साब आप तो फकीर हैं और सारे लोग तो ऐसे घूंते रहते हैं उनके विचारें को पास जोला भी नहीं है कम से कम आप जोला तो उठाकर चल तो देंगे लेकिन आप चलेंगे तो तब जब कोई आपको चलने देगा तो क्या कोई इसको जोला उठाकर जाने देगा भाई मैं तो समझता हूं कि नहीं यह संसार यह डूश संसार ऐसे थोड़ी चलता है कि कि किसी कि इच्छा भी जोला लेकर आया जोले से कुछ निकाला कुछ जादुगरी कुछ ड्रामा बाजी की और जोला उठाकर चल दिया ऐसा नहीं होता इस दुनिया में इस वर्लड इस वरी सिस्टमेटिक वरी अकुरिट यह गनित पर आदारित है यह भृतिक विज्ञान पर आदारित है यह रसान विज्ञान पर आदारित है और पता नहीं कितने कितने प्रकार के विज्ञानों पर यह आदारित है इस अंसार जिसके जिसका अभी आता पता ही नहीं और छोर का ही पता नहीं के चलता कि आखिरकार यह दुनिया है क्या और यहां कोई आता है जोला लेकर आता है जोले में से डमरू निकालता है डमरू वाजी करता है और पर कहता है कि हम तो जोला उठाकर चल देंगे अरे भाई चलो तो सही कैसे चल देंगे यह हिसाब किताब की दुनिया है यहाँ अपना हिसाब किताब दे बिना कोई आदमी कोई जिंसी जोला उठाकर निचल देती देखते जाई अभी यहाँ क्या क्या होता है ने यह चाय वाला है ने यह गाय वाला है अरे यह तो वे वाला है मेरे में डर्पोग हुआ तो क्या हुआ सारी दुनिया तो डर्पोग नहीं होती बहुत सी महान आत्वाए हैं जैसे वो लड़की जैसे बहुत से लोग इस वर मेरे सामने खड़ा है अब होना तो वही है जो इस चैनल पर देवानी जन्वानी मंगलवानी कारिकरम में बोले जाता है बहुत देखो मेरे ऐसा मनना है मेरे ऐसा विचार है मेरी ऐसी थिस्ट रहिए रिसर्च रहिए मेरे ऐसा विज्ञान रहा है कि ऐसा होगा और जैसा मुझे लगता है सत्क अनुसार में ऐसा ही बोल देता हूँ इस सब विचलिशन का इस सब के कहने का बोलने का वीडियो बनाने का क्यारत है कि आप भी वह आत्मा हो सकते हो हो सकते ही नहीं आप हो आप में से ही कोई है जिसका ये देश दुनिया कम से कम भारत देश इंतजार कर रहा है क्योंकि यहां तो बहुत जाद़ जर्त है किसी एक्सपर्ट की किसी महान आत्मा की किसी उद्वट विद्वान की वह किसी देव तुले आत्मा की कि यहां की परिशितियों की संबाले और मैं तो लिखता ही रहता हूँ क्या लिखा बारत में कुप्रबंदन का बुलबाला है बारत में कुप्रबंदन का बुलबाला है यहां चोर जूटे बेईमान का सम्मान और इमान बार कर्मठों का अप्मान है यहां के नियम उल्टे है इसलिए यहां इसलिए यहां क्या चलता है कि मूत को पियो और दूद को ना लियो बहादो का सिद्धान चलता है यह क्या सिद्धानत है यह उल्टे सिद्धानत है इसलिए यहां चलता है कि यहां मूत्र को पुपियो, और वैहा भी पसों का मितुर मूत्र पुपियो, लेकिन गाय बेस मेंज का दूदियों उनको नलियूंबादो, इसलिए यहां पत्थरों को चपन भूग लगते हैं, और बच्चों को भुरा भूख हमारा जाता है इसलिए तो यहां घमासान मचा हुआ है और घमासान मचेगा मचना भी चाहिए क्योंकि मचेगा तभी थोड़ी विवस्था आई और तुम लोगों को ही इस एविस्था के वरुद कोहरा मचाना है समझ जाओ डरो मट यहां कोहरा मचा दो यदि आपने एविस्था के वरुद कोहरा म नहीं मचाया तो वह कोहरा म आपके वरुद मचाय जाएगा क्योंकि परमानत्माने आपको यह अमुल्य मानुजियों देकर ऐसे थोड़ी भेजा है आपको कुछन कुछ मैनेजर्शिप के का काम देकर यहां भेजा है उसको आपको पूरा करना है छोटा हो बड़ा हो जैसा भी हो चाहे आपको घर को समवालना चाहे आपको किसी ओफिस को समवालना या कोई और बड़ा काम करना देश को समवालना दुनिया को समवालना लेकिन आपका काम मानो पूर्टर के रूप में एक मैनेजर का है जरूर चाहे आपको एक खित को समवालना घर को समवालना परोस को समवालना देश और दुनिया को समवालना लेकिन यहां से यह समालना जरूरी है आप लोग कोई यदि आप अपने को जश्चित करते जाते हो वैसा ही होता जाता है हम डिटल डिटल रूप में इसको मिशन ग्रेट इंडिया के डप अप प्रोग्राम के अफर मिशन में जनरली इसकी एक जलक देते हैं यू आप अपने को समझे लेते हो आप वही बन जाते हो काम तो आपको करना पड़ेगा आपको मानो जीवन दिया है तो मानो जीवन के अनुसार ही काम करना पड़ेगा आपको एक घर दिया है बच्चे दिये परिवार दिया है तो उस परिवार को समझना ही पड़ेगा आप किसी ओफिस में हैं ओफिस में कुछ सबॉर्णेट में हैं या मैनेजर हैं तो आपको उसके अनुसार काम करना ही पड़ेगा, ये श्रिष्टी कोई वैसे नहीं चलती, हम तो फक्तिर हैं, जोला लेकर आये थे, जोला उठाकर चल देंगे, या कोई वैसा नहीं चल सकता, चाहे जोला वाला हो, चाहे अरप्ति हो, सब को अपने हिसाब किताब दीना पड़ेगा, जोले वाले को जोले का अनुसार, अरप्ति को अरप्ति का अनुसार, माल्या को माल्या का अनुसार, जीटली साब में खल जा रहा हूं लंदन, हाँ जी जाओ जाओ, पता नहीं जीटली साब तो कहाँ चलेगे, लेकिन माल्या का हिसाब किताब अभी होना बाकी है, सारे लोगों को पकड़ पकड़ कर लाया जाएगा, आप ये नोट कर लीजिए, मैं और आपके ये चाहिए बसने, बसकी हो या नहीं हो, प्रकरते की सक्तियां धूट हैं, उसके यहां कोई कमी नहीं है, वो कैसी भी हालते पैदा कर सकती है, कैसे भी लोगों को पैदा कर सकती है, कैसी भी एंटिटीज को पैदा कर सकती है, उसकी सक्ति का कोई पारावार नहीं उसकी चेतना का कोई पारावार नहीं अलिमिटेड है वह है अभी भारत में बहुत कुछ ऐसा-ऐसा होगा जिसके कोई कलपना मीं नहीं कर रहा और मैं तो समझता हूँ कि ये चार जून के आसपास भी हो जाए हम तो फकीर हैं जोला उठा कर चल देंगे हाँ बाई चल तो देंगे करोड़ लोगों में जहर के इंजेक्शन घुशेड़ दो और कह दो कि हम तो जोला उठा कर चल देंगे हाँ जी चल तो दोगे हीरा बैन बच्चे तो हमने भी पैदा किये हैं हम भी लेडी हैं हम जानते हैं बच्चे पैदा करने का क्या अर्थ है लेकिन तुम यह बताओ कि इस बच्चे को पैदा करने के लिए पैदा करने के समय तुमने खाया क्या था भारत के ग्रामरी परिवार में भाई नौ स्थेड़ दमस जिन डिक्षन लेडि जिन डिक्षन एंट फ्लोरेंश चायवाला आये चायवाला जाये तो गायवाला आये यही हमारी इच्छा है हां भाई आपकी इच्छा तो हाई औरों की भी कोई इच्छा हुई, अरे उनकी इच्छा तो देख लो, आपके चाय वाला तो आ गया, कुछ जरू थोड़ी आपके गाय वाला भी आए, और रोग भी तो इंदुजार किये बेठे हैं, नहीं ये चाय वाला है, नहीं ये गाय वाला है, अरे ये तो, सब कुछ Mission Great India के प्रोग्राम संकल्प का नुसार ही हो रहा है, हमें ऐसा लगता है, बाकी परमात्मा जाने, हम अपने में जूट नहीं बोल रहे हैं, चुकि हमका नुसार ऐसा लगता है, कि जो Mission Great India का प्रोग्राम है, इसकी जो विचारदारा, इसके संकल्प का नुसार हो रहा है, वही प्रकर्ति पूर आप उस देवी पटल पर लाती जा रही है, और वह अपना रोलादा कर रहे है, चाहिव है, अभी जिसके मैंने क्लिप सुना भी नित यादो हो, चाहिवो Mission Great India की यादो लीडी हो, चाहिवो सुसान सुना हो, चाहर जून के बाद कौन आ रहा है, टेंपरेशली कोई भी गल्दिय पर बहर जाए, लेकिन देशको शासन ने मोदी चला रहा, ने रहूल चला रहा, ने बीजेपी, ने रसेश, ने कांग्रेश, ने रहूल ने प्रियंका, ने मायवर्ती, ने अखलेश, प्रियंकी तीक तरुक्त बाद काहिए, ने माया रही प्रियंका, ने माया रहा हूं, ने रहा हूं, ने रही हूं,